प्रेंट्स हम अभी है करन जाड़े में अपना एक वन बेच के दिखा रहे हैं यह देखिए सामने रोड दिख रहा है यहां पर बस्टॉप है आगे जाएंगे तो दो तीन बिल्डिंग छोड़के न्यू बस्टॉप है और यह अपना श्री विट्टल सेडेंसी वाली बिल् से अंदर जा रहे हैं तो चलते हैं देखते हैं तो यहां पर देखिए मैं जस्ट आपको दिखा रही हूं यह जो दिख रहा है यह रोड है यहां से हम एंट्री है और यह कमर्शेल के अलग से दिया था और हम अभी बेन सोसाइटी के तरफ जा रहे हैं जहां पर आगे तो आर्थ्री में करन जाड़े में वन बेच के जो रेडी टू मूँ ओसी रिसीवड हम फ्लाइट आपको दिखा रहे हैं तो यह है लिफ्ट यहां पर लिफ्ट देख सकते हैं जी प्लस सिक्स की बिल्डिंग है और दिख रहा है आपको इतना बड़ा है और यह लिफ्ट है लिफ्ट से यह फ्लाइट नंबर है 406 जहां पर आगे आप शूरैक रख सकते हैं शूरैक के लिए जगह है अच्छी खासी आगे कोई फ्लाइट नहीं है तो यह अपना 406 वाला फ्लाइट है दिख रहा है बेल वगरा सब रेडी टू हूं ओसी रिसीवड है यह अपना हॉ है अब देख सकते हैं पुरा लाइट फिटिंग वगरा किया हुआ है लाइच डोर का सब रेडी है तो टीवी के लिए वगरा यहां पर कनेक्शन के लिए टीवी के बन सब चीजें दी गई है और यह हॉल की अपनी बालकनी है बालकनी आप अभी एक्स्टेंट भी कर सकते हैं ओसी आई हुए इसके तो यह अपना हॉल था अभी चलते है टॉयलेट बात्रूम की तरफ यह अपना टॉयलेट है टॉयलेट अलग और बात्रूम वाश्रूम अलग है यहां आपको ड्राइ एरिया दिया है यह देख सकते हैं यहां पर दर्वा जो दिया है ड्राइ एरिया है इसको यूज़ कर सकते हैं बात्रूम में एक बैसे है और बाकी शावर लगाया हुआ है और अपना यह किचल है किचल में प्लाटफॉर्म के उपर टाइस पूरे दिये हैं इंचे जगह है यहां पर भी आपको पॉइंट दिया है फ्रीज के लिए वगरा मिक्सर का भी पॉइंट दिया है यह वाटर प्यूरिफाई के लिए पॉइंट दिया है और यह एक बालकनी है किचन में किचन को भी बालकनी है जिसका आप एकस्टेंट कर सकते हैं या वाशिंग मशिन के लिए यूज कर सकते हैं यह अपना बेड्रूम के तरफ जाते हैं यह अपना बेड्रूम है कि अपने बेड्रूम में भी आपके बालकनी की हुए है अपने बालकनी गए इसको भी एकस्टेंट कर सकते हैं या अपना वन भी एच के 660 का एरिया इसका